बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is about sexual reproduction in
Plant
flowering plants. Plants में तो हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ ली थी sexual reproduction in flowering plants.
seed plant
आपके पास जो सीड प्लांट्स होंगे, सीड प्लांट्स में भी आपने टू कैटेगरीज पढ़ी थी, एंजियोस्पर्म्स पढ़े थे और जिम्नोस्पर्म्स पढ़े थे।
angiosperms and gymnosperms.
आपके पास जो जिम्नोस्पर्म्स थे उनको फ्लावर्स नहीं लगते, उनको जस्ट नेकेड सीड होते हैं, ठीक है। और हमारे पास जो एंजियोस्पर्म्स होते हैं वो flowering plants होते हैं, उनको पहले फूल लगते हैं फिर उनमें बीज बनते हैं, ठीक है। <clears throat> तो बेटे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावर्स के अंदर या flowering plants के अंदर ये रिप्रोडक्शन पढ़ने से पहले वो कहेगा आपको फ्लावर का स्ट्रक्चर तो आना चाहिए ना। अगर हमें पता ही नहीं होगा फ्लावर, फ्लावर के पार्ट्स कौन कौन से, तो फिर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से पार्ट, कौन सा पार्ट मेल होगा, कौन सा पार्ट फीमेल होगा, किस पार्ट के अंदर स्पर्म बनेंगे, किस में एग बनेंगे, कैसे फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स होगी, कैसे फ्यूजन ऑफ गैमेट्स होगी। बेसिक यही प्रिंसिपल हमने पढ़ा था ना कि formation of gametes plus fusion of gametes, दो काम होने हैं हमेशा। गैमेट्स बनवाएंगे और फिर गैमेट्स को मिलाएंगे, फ्यूज करवाएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम फ्लावर का स्ट्रक्चर स्टडी करते हैं कि फ्लावर का स्ट्रक्चर कैसा होता है। आप लोगों ने सिंपल सा स्ट्रक्चर देखा हुआ है फ्लावर्स का, ये आप छोटी क्लासों से बनाते हुए आ रहे हो। इसके हमने डिफरेंट पार्ट्स जो हैं वो स्टडी करने हैं कि कौन कौन से पार्ट्स होंगे हमारे पास फ्लावर के, ठीक है। अब इसके अंदर अगर हम इनको लेबल कर, लेबल बल्कि बाद में करते हैं, हम फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप फ्लावर किसी ने देखा हो तो फूल के गिर्द ना पत्तियां होती हैं, सबसे पहले वो कली होती है, ठीक है। बर्ड स्टेज में होता है तब वो उसका कलर ग्रीन नज़र आ रहा होता है। कैसा नज़र आ रहा होता है? ग्रीन नज़र आ रहा होता है। जब वो फूल खिल जाता है तो वो जो ग्रीन पोर्शन होता है वो बिल्कुल उसके नीचे चला जाता है। बिल्कुल कहाँ चला जाता है? नीचे चला जाता है, ठीक है। फिर उसके अंदर से कलरफुल पेटल्स निकलती हैं। क्या निकलती हैं? कलरफुल पेटल्स निकलती हैं। और उन पेटल्स, अच्छा पेटल्स को भी देखो ना, सिंगल सिंगल अरेंज नहीं होती, वो हर प्लांट के जो फ्लावर हैं वो किस फैमिली से, अ, फ्लो-, अ, प्लांट बिलोंग करता है उस फैमिली के अकॉर्डिंग उनके फ्लावर में पेटल्स की अरेंजमेंट होती है कि पाँच पाँच का घेरा होगा, तीन तीन का होगा, कितनी होंगी, सात होंगी, पाँच होंगी, तीन होंगी, कितने उनके जो है ना हॉरल्स होंगे। वर्ल्स भी हम इनको पढ़ते हैं। आपने ये याद रखना है कि जो प्लांट में फ्लावर है, जो फ्लावर के स्ट्रक्चर हैं वो इंडिविजुअल स्ट्रक्चर नहीं है, वो in the form of whorl, घेरे की फॉर्म में चारों तरफ होते हैं। फ्लावर के किस तरफ होते हैं? चारों तरफ, गोलाई में हर जगह मौजूद होंगे, ठीक है। इसलिए हम उनको कहते हैं हॉरल्स। क्या कहते हैं? हॉरल्स भी कहते हैं, वर्ल्स भी कहते हैं, W U R L S, whorls, अगर उसकी प्रोनाउंसिएशन प्रॉपर करो तो। <clears throat> तो हम कहते हैं कि हमारे पास प्लांट में फोर हॉरल्स होते हैं। कितने होते हैं? फोर। तो एक ये नंबर वन, एक ये वाला नंबर टू, एक ये वाला नंबर थ्री और एक ये वाला नंबर फोर, ठीक है। बल्कि अगर हम बाहर से जाएं तो फिर हम इसको नंबर वन करेंगे, number two, number three and number four, ठीक है। तो हम फर्स्ट बाहर वाले साइड से जाते हैं, बल्कि क्योंकि आपकी बुक ने बाहर से ही लिखना है, क्योंकि सबसे पहले वो बड स्टेज में होगा और फिर जाके जो है वो फ्लावरिंग स्टेज में जाएगा। सबसे आउटर मोस्ट होरल जो है हमारे पास, उसको हम कहते हैं कैलेक्स। क्या कहते हैं? कैलेक्स। क्या कहते हैं? और जो सेकंड नंबर वाला होता है उसको हम कहते हैं कोरोला। क्या कहते हैं? Corolla. Calyx and corolla are non reproductive parts. ये कैसे होते हैं? ये रिप्रोडक्शन में हिस्सा नहीं लेते, एज सच पार्टिसिपेट नहीं करते, एज सच पार्टिसिपेट, लेकिन फ्लावर का हिस्सा ज़रूर होते हैं, फ्लावर का हिस्सा ज़रूर होते हैं। <clears throat> इसी तरह हमारे पास जो थर्ड एंड फोर्थ होरल आएगा, that will be androecium and gynoecium. Androecium and gynoecium, ठीक है बेटे। एंड्रोइशियम और गाइनोइशियम को हम कलेक्टिवली कहते हैं कि ये हमारे पास रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं। ये क्या है? किसके? फ्लावर के। ये रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं किसके? फ्लावर के। और फ्लावर के टोटल कितने पार्ट्स हो गए हमारे पास? Four. Calyx, corolla, androecium, gynoecium. Androecium and gynoecium. One by one सबकी स्टडी करते हैं बेटे। Calyx, calyx is the outermost whorl in the plant. सबसे आउटर मोस्ट पोर्शन जो है वो क्या है हमारे पास? कैलेक्स। कैलेक्स की जब हम बात करें तो कंप्लीट एक गोल चक्कर की बात करें, चारों तरफ जो सबसे आउटर लेयर जो होगी उसका कलर क्या है? ग्रीन, ठीक है बेटे। इंडिविजुअल यूनिट्स, हम किसकी बात करेंगे? इंडिविजुअल यूनिट की। जैसे ये पूरा घेरा होगा लेकिन उसमें से हम एक पत्ती की बात करेंगे फूल की। इसी तरह जो यहाँ पे इंडिविजुअल यूनिट्स होते हैं हमारे पास कैलेक्स के, उनको हम सेपल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एक होती हैं पेटल्स और एक होती हैं सेपल्स। खुशबू किन में से आती है? पेटल्स में से। हाँ, वो जो शादी ब्याह पे दूल्हे को मारी जाती हैं ऐसे, तो वो कौन सी होती हैं? पेटल्स। अब यहाँ पे बात करें बेटे कैलेक्स की प्रॉपर्टीज आपने याद करनी है। क्या याद करनी है? Calyx is the outermost whorl, number one. Number two, the individual unit. हम उसके एक यूनिट की बात करें, एक जो पोर्शन है जब फूल खिल जाएगा उसमें कट्स लग जाएंगे, ठीक है, तो वो एक यूनिट इधर चला जाएगा, एक इधर चला जाएगा, एक, एक तरफ दूसरा दूसरी तरफ। तो इस तरह जो इंडिविजुअल यूनिट है उसे हम नाम देंगे sepal. Individual unit is called. Green होंगे, नॉन ग्रीन होंगे? Green in nature, green in colour. Scented होंगे, नॉन सेंटेड होंगे? खुशबू आएगी नहीं आएगी? नहीं आएगी।
नॉन सेंटेड कैसे होंगे? रिप्रोडक्टिव पार्ट है, नॉन रिप्रोडक्टिव है? नॉन रिप्रोडक्टिव है। फंक्शन क्या होगा इनका? प्रोटेक्ट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? अभी भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं ये फूल को? नहीं, अब नहीं प्रोटेक्ट कर रहे। कब कर रहे थे? जब बड्स था। They protect the flower at bud stage. At bud stage पे जब हमारे पास फ्लावर है तो तब उसकी ये क्या कर रहे थे? हिफाजत। जब बेटे बड स्टेज में जब वो कली की फॉर्म में था, जब वो कंप्लीट क्लोज था उसके ऊपर, तब वो हिफाजत कर रहा था। अब तो इसका रोल ही खत्म नहीं, जिस चीज़ का रोल खत्म होता चला जाएगा अल्लाह ताला उसको जब वो नीचे करता जाएगा अल्टीमेटली ये गिर जाएंगी। अल्टीमेटली जब मेन हमारा मकसद है रिप्रोडक्शन करवाना, गैमेटोजेनेसिस हो जाएगी, फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स हो जाएगी, उसके बाद जब हमारे पास इसमें फर्टिलाइजेशन होगी तो इन पार्ट्स की ज़रूरत भी नहीं रहेगी, सिर्फ फीमेल पार्ट रहेगा यहाँ पे, ठीक है, बाकी मेल पार्ट भी चला जाएगा। अब यहाँ पे हमारे पास कोरोला क्या है? <clears throat> This is the second whorl. दूसरे नंबर पे जो होरल आएगा उसको हम क्या कहते हैं? कोरोला। अब ये गाड़ी वाला कोरोला नहीं है। इस कोरोला के अगर हम इंडिविजुअल यूनिट्स की बात करें तो वो क्या होंगी? पेटल्स। वो क्या होंगी? पेटल्स, ठीक है। और इंडिविजुअल यूनिट्स अगर पेटल्स हैं तो बाकी प्रॉपर्टीज उनकी क्या होंगी? जो कोरोला, अ, पेटल्स होती हैं वो कैसी होती हैं? ग्रीन होती हैं, कलरफुल होती हैं, they have the bright colours, ठीक है, हम कह सकते हैं ये कलरफुल होती हैं। सेंटेड होती हैं, नॉन सेंटेड होती हैं? मोस्टली सेंटेड, मोस्टली स्पेशली जो nectar producing insect pollinated flowers होते हैं उनमें सेंटेड होती हैं। उनमें क्या होती हैं? सेंटेड होती हैं। आप फ्लावर्स की डिफरेंट टाइप्स पढ़ोगे कि ये इंसेक्ट पोलिनेटेड है, ये विंड पोलिनेटेड फ्लावर है, तो वहां पे हम इनकी बात करेंगे। इंडिविजुअल यूनिट क्या है इनके? पेटल्स। कलर के हवाले से, सेंट के हवाले से, रिप्रोडक्टिव पार्ट है, नॉन रिप्रोडक्टिव है? नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट है। अच्छा, फिर किस लिए रखा हुआ है इसको? कलरफुल है तो क्या करेगा?
अट्रैक्ट करें।
शाबाश, अट्रैक्ट करेगा। आप लोगों को क्या कि फूल तोड़ लो? नहीं।
No, बीज insects को।
Attract the bees, insects, attract the pollinators, attract the, the agents of pollination are called pollinators. वो चीज़ें जो पोलिनेशन करवाती हैं, बीज हैं, फ्लाइज हैं, जो पोलिनेशन करवाएंगी उन्हें हम क्या नाम देंगे? पोलिनेटर्स। तो ये पोलिनेटर्स को, बीज को, बर्ड्स को, इंसेक्ट को अपनी तरफ क्या करेंगे? अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। किस लिए? फॉर पोलिनेशन। ये पोलिनेशन करवाते हैं, और जब पोलिनेशन करवाएंगे तो इसका मतलब डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट करवा रहे हैं, डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट करवा रहे हैं। डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट की बात समझ आई?
कि एक प्लांट है आपके पास, वहाँ पे जस्ट फीमेल पार्ट है, एक प्लांट है जिसके ऊपर सिर्फ क्या है, मेल पार्ट है। अब बर्ड्स ने क्या किया, पोलन ग्रेन उठाए, ट्रांसफ़र कर दिए from male part to female part, from one plant to, और हो सकता है वो प्लांट जो है वो कई मील के फासले पर हो, बहुत ज़्यादा दूर हो, ठीक है। तो अब उस प्लांट में जाके फर्टिलाइजेशन हो जाएगी, वहाँ पे फ्रूट फॉर्मेशन हो जाएगी। देखो एक जगह का कहाँ से पोलन चले और कहाँ जाके जो है वो फ्रूट सेटिंग हुई, तो कहाँ जाके हमारे पास फ्रूट, फ्रूट डिस्पर्सल का मतलब क्या है कि फ्रूट का फैलना, फैलने से मुराद फ्रूट का लगना, फ्रूट का बनना प्लांट्स में, ठीक है। लास्ट है, बल्कि लास्ट नहीं, थर्ड मोस्ट होरल है, दैट इज कॉल्ड एंड्रोइशियम। क्या है? तो जब भी एंड्रो का वर्ड आए it is related with males, related with males. और जब भी गाइनो का वर्ड आए इट इज रिलेटेड विद, आपने गाइनी वार्ड का नाम सुना है हॉस्पिटल में, किसके लिए होती है वो? फीमेल्स के लिए होती है, ठीक है। और भी फीमेल्स के लिए वार्ड्स होती हैं, लेकिन गाइनोइशियम स्पेशली किस चीज़ के लिए होती है? रिप्रोडक्शन वाले, अ, जो है वो प्रोसेसेस के लिए। तो gyno mean female, andro mean male, androecium, androecium. अब यहाँ पे इसकी बात करें, कंप्लीट होरल की बात करें, किसकी बात करें? दो हमारे पूरे हो गए हैं, सेपल्स वाला भी पूरा हो गया, पेटल्स वाला भी पूरा हो गया, मतलब कैलेक्स भी गया, क्रोला भी गया। अब किसकी बारी आ गई? एंड्रोइशियम की, ठीक है। Androecium is the male reproductive whorl. ये क्या है? अच्छा, अगर हम इसका इंडिविजुअल यूनिट देखें, इसका तो इंडिविजुअल यूनिट आपको समझ में आ गया ना, ये एक जो है इसका पोर्शन, ये एक पत्ती जो है, ये पेटल, ये सेपल, इसका इंडिविजुअल यूनिट निकालें, ये इसका एक इंडिविजुअल यूनिट है, हम यहाँ निकाल लेते हैं। हम कहते हैं कि ये हमारे पास जो है वो इंडिविजुअल यूनिट है। The individual units of androecium are called stamen. क्या कहते हैं हम इनको? स्टेमन। क्या कहते होते हैं? स्टेमन, ठीक है। अब बेटे स्टेमन के जो है ना वो पार्ट्स होते हैं। <clears throat> ये आपके पास कंप्लीट स्टेमन है और ये आपके पास उस स्टेमन का फिलामेंट है। ये क्या है? उसका फिलामेंट है। अब इस फिलामेंट के दो एंड हैं, एंड नंबर वन और ये एंड नंबर टू, ठीक है। ये वाला एंड जो है फ्लावर के अंदर उसकी बेस पे अटैच होगा, उसकी बेस पे क्या होगा? अटैच होगा। This is called free end. ये एंड कौन सा होगा? Free end. बेटे at the free end of filament, at the free end of the, आप स्टेमन कह लो, आप क्या कह लो, स्टेमन जो है इस कंप्लीट का नाम क्या है? एक की बात करें, अगर पूरे गुच्छे की बात करेंगे, पूरे चक्कर में जितने भी हैं सबकी बात करेंगे, तो उसको हम कंप्लीट को क्या नाम देंगे? Androecium is the male reproductive whorl. लेकिन individual units of androecium are called stamen, ठीक है। अब मैन से याद रखने, ठीक है, मेल रिप्रोडक्टिव पोर्शन है। One end is attach with the base and other end is free, और जो फ्री एंड है इसके ऊपर एक सैक बनी हुई है जिसको आप नाम दिया करते हो, this is called anther. This is called anther. क्या नाम देते हो इसको? एंथर। एंथर के अंदर क्या होती है? पोलन सैक। क्या होती है? एक छोटी सी थैली होती है। उस पोलन सैक में क्या बनते होते हैं? पोलन ग्रेन्स बनते हैं। क्या बनते हैं? कैसे बनते हैं पोलन ग्रेन्स? ये कहानी कल यहीं से शुरू करेंगे, ठीक है। ये बात समझ में आ गई कि मेल रिप्रोडक्टिव होरल का नाम androecium, individual unit of androecium are called stamen. Stamen consist of two main portion, one is filament and other is anther. Anther is attached at the free end of the filament and other end of the filament is attached to the base of the flower. अब नेक्स्ट है हमारे पास गाइनोइशियम। क्या है गाइनोइशियम के बारे में हमने पढ़ा कि ये दोनों ही रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं, दोनों ही क्या हैं? रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं। बेटे इसमें इसका क्या रोल बना है हमारे पास? यहाँ पे मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में पोलन ग्रेन्स बने हैं। क्या बने हैं? पोलन ग्रेन्स बने हैं, ठीक है। यहाँ से कल हमने आज पोलन ग्रेन बना लिए ना, कल थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करेंगे कि पोलन ग्रेन कैसे बनेंगे और वो फ्यूज कैसे होंगे। दो चीजें पढ़नी ना, formation of gametes and fusion of gametes. तो कल हम यहाँ पे ये, ये वाला पोर्शन समझेंगे कि पोलन ग्रेन कैसे बने हैं और फिर नेक्स्ट फर्टिलाइजेशन करवाएंगे कल के टॉपिक में। अच्छा जी, यहाँ पे हमारे पास gynoecium is called female reproductive whorl, inner most whorl, सबसे कहां पर है ये? अंदर है, सबसे अंदर है। अब जरा इसके सेगमेंट्स की बात करें, सेगमेंट से मुराद कि इसके पार्ट्स की बात करें तो हम कहते हैं कि इसका individual unit, the individual units of gynoecium are called pistil, ठीक है। क्या कहते हैं हम इसको? पिस्टल भी कहते हैं। क्लियर? इसका एक और नाम भी होता है, it is also called carpel, it is also called carpel, ठीक है। ये दोनों इसी के नाम है, पिस्टल भी कहते हैं और कार्पल। वो पिस्टल, वो बंदूक वाली पिस्टल नहीं, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम इसका, ये तो उसके इंडिविजुअल यूनिट थे, अगर इसमें से एक इसका इंडिविजुअल यूनिट यहाँ निकाल के देखें और उसके पार्ट्स की हम स्टडी करें तो हम कहते हैं it consist of three main portion, it consist of three main portion. ये एक नहीं होता, इसका भी गुच्छा होता है, ठीक है, एक से ज़्यादा होते हैं। अब इसमें थ्री हैं, एक अपर पोर्शन है, एक मिडल पोर्शन है और एक लोअर बेस में पोर्शन है। कितने पोर्शन हो गए? थ्री। बेटे upper portion is called stigma, upper is called स्टिग्मा, ठीक है। और मिडल में जो है उसको हम क्या कहते होते हैं? स्टाइल। और basal part is called ovary. ये आपने याद रखना है, upper stigma, middle style, basal या लोअर ओवरी। क्लियर? यहाँ पे मेल पार्ट में आपने क्या पढ़ा?
एंथर।
एंथर कंटेन, पोलन सैक में क्या बनते हैं? अब ovary consist of small number of cells called ovules. छोटे छोटे इसमें सेल्स होंगे जिनको हम नाम देंगे ओव्यूल। यहाँ पे भी हमने यहाँ बात रोकी कि पोलन ग्रेन्स कहाँ कैसे बनेंगे, यहाँ पे भी ये बात रोक रहे हैं हम कि ओव्यूल्स कैसे बनेंगे। जस्ट आज के लेक्चर में हमने जो इनके स्ट्रक्चर स्टडी किए हैं, इसमें बेटे एक से ज़्यादा पूरा गुच्छा होगा फीमेल पार्ट्स का, लेकिन उसमें से जैसे हमने ये काफ़ी सारे नज़र आ रहे थे ना, तो इनमें से एक यूनिट उठाया तो यहाँ पे भी काफ़ी सारे हैं, लेकिन यहाँ पे बनाया एक है मैंने। क्लियर? आप एक से ज़्यादा ड्रा कर सकते हो साइड्स के ऊपर, लेकिन उनमें से एक यूनिट को हमने निकाल के यहाँ पे स्टडी किया है। क्लियर? इस होल टॉपिक में आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप comment section में पूछ सकते हो। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।